Hello everyone Jat warrior पे मेरा इस टाइम लाइव आने का एक ही मकसद था क्योंकि जो बच्चे रोहतक सेक्टर छः में अनशन पे बैठे हुए थे हमारी कौम के लिए, जाटों के लिए, उनमें से एक बच्चे की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, राहुल की, और वो एडमिट है पीजीआई में। आज बड़े शर्म के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि तीन बच्चे हमारे लिए इतने दिन से भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं और वहाँ पे कोई आदमी नहीं जा रहा है। क्यों नहीं जा रहे हैं? क्या रीज़न है? कुछ मुझे तो जहाँ तक मैं एनालिसिस कर पाई हूँ कि यहाँ भेड़ चाल हो गई है क्या? हम्म? या ये मलिक खाली यशपाल मलिक का है? या आंदोलन खाली यशपाल मलिक का है? हम्म? मैं ये नहीं कहती कि यशपाल मलिक हमारे लिए अच्छा नहीं कर रहा है। ठीक है, उनका अपना योगदान है, उनका अपना नेतृत्व है। लेकिन कोई भी आदमी हमारे लिए अगर कहीं स्टैंड करता है, हमारे लिए वो बच्चे बैठे हुए हैं तो हमारा भी ये कर्तव्य बनता है ना, हम उनको भी उतनी ही प्रिविलेज दें। बैनर अलग हो सकते हैं, एजेंडा एक है। मलिक का मलिक का संगठन अपने एंड पे लगा हुआ है, इन तीन बच्चों का संगठन अपने एंड पे लगा हुआ है। हुँ? और मुझे तकलीफ़ हुई देख के, मैं कई दिन से बाहर थी, मैं आज ही आई हूँ, और मुझे तकलीफ़ हुई ये देख के कि आज उस बच्चे की क्रिटिकल कंडीशन है। हरियाणा सरकार ने उन लोगों के ऊपर हीनियस क्राइम के केसेस लगा दिए, जातिवाद के दंगों के आरोप कुछ लगा रखा है, कोई केस लगा रखा है, एक सौ बावन भी या पता नहीं, मुझे इतने लोगों की नॉलेज नहीं है, लेकिन कुछ भी है। मैं आज एक बात यहाँ पे कहने आई हूँ, मैंने आज तक यशपाल मलिक का साथ दिया, उसके संगठन का साथ दिया, उसके अलावा जितने जाट नेता उनका साथ दिया, हर खाप के आदमी का साथ दिया, मेरी पूरी टीम, मेरे पूरे लोग हमेशा अच्छा बोली हूँ, कौम के लिए बहुत किया है। रिक्वेस्ट भी करूँगी, इस मंच के बाद से अपने सारे दोस्तों को भी कहूँगी आज आज टाइम आ गया है, उस बच्चे की ज़िंदगी बचानी है, ठीक है। और उस बच्चे ने अपनी शहादत दे दी ना, तो यशपाल मलिक के लिए बात फिर भारी पड़ जाएगी। नेता वो होता है जो जनता को अपना मान के चले। अगर आज वो जाट नेता का एक लीडरशिप उनमें क्वालिटी है और सारी कौम उनके ऊपर डिपेंड है ना, और वो अपने आप को अगर ये बता रहे हैं कि भाई मैं जाट, जाटों का लीडर हूँ, मैं जाटों का नेता हूँ, अगर इतने लाख आदमी हरियाणा का उसको समर्थन दे रहे हैं ना, तो वो तीन भाई हमारे हैं, वो न, वो मलिक से अलग नहीं है। और यशपाल मलिक की बीइंग ए जाट लीडर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, वो उन बच्चों का हालचाल पूछे, सरकार से डिमांड करे, सरकार से डिमांड करे कि उस बच्चे के खिलाफ कार्रवाई ना की जाए। जब सोमबीर जसिया जैसे ने गलत बोला कि प्रधानमंत्री की मुंडी काट दूंगा, उसके लिए तो रोहतास हुड्डा और यशपाल मलिक का बयान आ गया कि मैं माफी मांगता हूं और सरकार बैकफुट पे आई, हुँ? हम कार्रवाई नहीं करने देंगे। जो बच्चे हमारे लिए 25 दिन से भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं, अपनी जान तक देने वाले हैं, उनके लिए यशपाल मलिक का कोई बयान नहीं आता है। हुँ? क्यों नहीं आता है बयान?
कौन सी राजनीति चल रही है यहाँ पे? ये लड़ाई उन लड़कों की है। मैंने पहले भी बोला, ये लड़ाई उन लड़कों की है जो जेल में बंद है। ये लड़ाई उन लोगों के लिए जो लोग मारे गए हैं। ये लड़ाई मलिक की नहीं है, ये लड़ाई मेरी नहीं है, तुम लोगों किसी की किसी की इंडिविजुअल लड़ाई नहीं है ये। ये लड़ाई हम सब की है, हर उस इंसान की है जो जाट कम्युनिटी के लिए लगे हुए हैं। और रही यशपाल मलिक के संगठन की बात, मैंने बहुत सारे मुझे मैसेज आते, मैंने अभी भी वो चौधरी रणजीत सिंह जाट उनका मैसेज पढ़ा, उन्होंने कहा कि तीन आदमी अपने न्यारे क्यों बैठे थे। मंच के माध्यम से भाई साहब को एक बात बताना चाहूंगी, इस संगठन को सपोर्ट हर जाट का है, ये पैसा हमारा है। जो संगठन में जो डोनेशन जा रहा है ना, वो हर गांव के हर आदमी का पैसा है। शर्म आती है मुझे जो ये गंदी राजनीति आप लोग खेल रहे हो, और बहुत शर्म आती है और तकलीफ हो रही है कि वो तीन बच्चे भी तुम लोगों के, मेरे बाप की उम्र के हो आप लोग, वो तीन बच्चे भी आप लोगों के हैं। एक बुजुर्ग आदमी होने के नाते आपको ये बोलना चाहिए था, ठीक है भले बच्चे अलग बैठ गए, मैं ये नहीं कहती वो अलग क्यों बैठे, लेकिन वो अगर आज वो लोग अलग बैठ गए तो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनकी जान ना जाए। अगर आप लोग कहीं समाज में खड़े होकर अपने आप को संगठन का अध्यक्ष बना रहे हो या बता रहे हो, तो नेता की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि उसके, उसकी कौम के लोग सेफ रहे, सुरक्षित रहे और उनको कुछ ना हो। और इस तरीके के बयान दोगे ना भाई साहब, तो मैं मंच के माध्यम से कहना चाहूंगी, आज, आज जनता तुम्हारे साथ खड़ी है। अगर उन बच्चों को कुछ हो गया ना, यही हरियाणा की जनता आप लोगों के खिलाफ खड़ी होती दिखा दूंगी। ये मेरा वादा है, यहाँ पे बैठी मैं कह रही हूं आज, अगर उन तीनों लड़कों में से एक लड़के को कुछ हो गया और यशपाल मलिक के संगठन ने उन तीन बच्चों का साथ अगर नहीं दिया आज, अगर उन तीन बच्चों का साथ नहीं देता और ये जनता जितनी जसिया बैठी, लाठजोड़ी बैठी, हिसार बैठी, रोहतक बैठी, दिल्ली बैठे, मेरे सारे Jaat भाई ये देख रहे हैं आज, अगर ये सारे जाट उन तीन बच्चों का साथ नहीं देंगे, उनकी जान चली गई ना, तो डूब कर मर जाइयो सारे। फिर मैं तो यही कहूंगी, डूब के मर जाइयो तुम जितने भी बैठे हुए जाट नेता, तुम जितने बने फिर हो आज, डूब के मर जाइयो अगर उनमें तो कोई ऐसे बालक का कुछ हो गया तो। और शर्म आवे मैंने थारे जैसे अगर बुजुर्ग इस तरीके की बात करना चाह रहे हैं यहाँ पे। एकता होनी चाहिए, ये लड़ाई जाट कौम की है, इंडिविजुअल लड़ाई नहीं है यहाँ पे किसी की भी। बैनर अलग हो सकते हैं, ठीक है, आप लोगों की अपनी, आप लोगों के बैनर को सब सपोर्ट कर रहे हैं, हैं? उन बेचारे की गलती है, आप उनके लिए प-, स्टैंड नहीं ले रहे आज। सोच के देखो एक बार, एक बार सोच के देखना, उन लोगों के लिए स्टैंड क्यों नहीं ले रहे हो आप। मैं तो यही कहना चाहूंगी, मेरी यही अपील है, और मैं सरकार को भी यहाँ कहना चाहूंगी, मैं कल सारी मीडिया भी बुलाऊंगी, खैर सरकार को भी यही कहना चाहूंगी, किस बेस पे, किस बेस पे जातिवाद का केस लगा दिया उन लोगों के ऊपर? हम्म? किस बेस पे जातिवाद का केस लगा दिया? एक बच्चा 25 दिन से bhuk hadtal पे बैठा हुआ था, उसकी क्रिटिकल कंडीशन हो रखी है, वो उसकी सिचुएशन इतनी खराब, उसकी फैमिली इतनी परेशान, हम सब इतने परेशान हो रखे हैं, उनको सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे हो आप लोग?
हम्म? और केस लगा दिया, चलो ठीक है, आपने केस लगा दिया, कम से कम कोई भी क्या सरकार का कोई भी रिप्रेजेंटेटिव उनको संभालने के लिए नहीं आया। और मुझे सरकार से जरा तकलीफ़ अपने लोगों की हो रही है। जहाँ पे खीर हलवा मिलन लाग रहा है, वहाँ तो लाखों के लोग हैं। जहाँ पे एक बच्चे हमारी कौम के लिए भूख हड़ताल पे बैठे हुए उनकी क्रिटिकल कंडीशन है, वहाँ पे किसी का सपोर्ट नहीं है। ये कौन ये कौन सा रिजर्वेशन मांग रहे हो आप लोग? फिर क्यों कम्युनिटी की एकता की बात करते हो आप लोग? मैं किसी भी बैनर की नहीं हूँ, यहाँ पे काफ़ी लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं, मैं किसी बैनर की नहीं हूँ, ना मैं यशपाल के गुट की हूँ, ना मैं उन जागृति सेना के गुट की हूँ, ना मैं सांगवान के गुट की हूँ, और ना अपना गुट बनाना। ये भी बता दूँ, आप लोग मुझे देख रहे हो, कईयों के रिप्लाई आ रहे हैं, ना मुझे अपना गुट बनाना और ना हमने राजनीति करनी। हम किसी के गुट के ना आम आदमी अपने कमा का खा रहे अपने नौकरी पैसे वाले आदमी है। लेकिन जब देखते हैं ना ऐसी सिचुएशंस को, ऐसी चीज़ों को देखते हैं तो तकलीफ़ होती है। और मैंने तो आज तक यशपाल मलिक को समर्थन दिया है, हर जगह दिया, हर जगह उनकी तारीफ़ की है मैंने। ठीक? लेकिन अगर आज हम समर्थन दे रहे हैं ना तो मैं यहाँ रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगी उन लोगों से कि अगर साथ नहीं देना था तो उनके भाइयों को जो ये उल्टे सीधे मैसेज करते हैं उन बच्चों के लिए मत बोला करो ऐसे मैसेज। ऐसी लाइनें मत लिखो आप लोग जिनको देख के हमें तकलीफ़ होती है। ठीक है, अगर उनमें से एक भी बच्चा मारा गया ना तो ये मेरा आज यहाँ पे इस ग्रुप के माध्यम से वादा जो जनता आप लोगों के साथ खड़ी है ना, वो जनता सारी टूट जाएगी। ठीक है, और मलिक जी को भी ये बात समझ में आ जाएगी, अगर एक भी बच्चा मारा गया ना उन तीन लड़कों में से तो फिर नेता तो दूर की बात है, रिजर्वेशन दूर की बात है फिर। और ये कम्युनिटी, जब तुम एक कम्युनिटी को एक साथ बाँध के नहीं चल सकते तो कैसे नेता बन जाओगे? हर आदमी आज यशपाल मलिक के साथ खड़ा है तो क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती? और मैं अपने सारे दोस्तों को, भाइयों को एक बात कहना चाहूँगी, ये इंडिविजुअल लड़ाई नहीं है यहाँ पे, ये मेरी नहीं है, ये किसी और की नहीं है, किसी की लड़ाई नहीं, मैं भी आप लोगों की तरह ही हूँ। ठीक, थोड़ी सी भी किसी में शर्म बच रही हो ना, जितने जने तुम उड़े बैठे हो जा जाके, जितने जने जित जित धरनों पे बैठे हैं, एक बार सेक्टर छह वाले धरने पे सारे पहुँच जाओ, संडे का टाइम रख लो सुबह का, सारे पहुंचो, सरकार को ये बात समझ में आ जाए ये तीन बच्चे हमारे लिए बैठे और हम इनके साथ खड़े हैं। एक बार इस सरकार को ये दिख जाएगा ना कि जनता इन तीन बच्चों के साथ भी खड़ी है, वो लड़का नहीं मरेगा वहाँ पे, और वो मर गया ना फिर अपनी आत्मा ना कोसते रही हो बैठ कर, और तकलीफ़ हो रही है, मैं रो मतलब मेरी आत्मा रोई है आज ये हालात देख के। चलो मैं यही कहना चाहूँगी, अगर थोड़ी बहुत भी पूरे हरियाणा को मेरा मैसेज पहुँच जाएगा, थोड़ी बहुत भी अगर ये जितने भी सारे दिन फेसबुक पे लगे रहते, थोड़ी बहुत भी रह रही हो ना जिसके भीतर में हाँ हमारे खातर बैठे हैं वे बालक, हमारी कौम खातर बैठे हैं, उन्हें एक लाइन आरक्षण चाहिए या उन्हें एक लाइन है, मतलब उनके भाई बंधु बंधे भीतर। ठीक, अपना अगर थोड़ी बहुत भी हो तो पहुँच जाइयो संडे सुबह, सारी जनता साथ खड़ी होगी, रिक्वेस्ट करेंगे सरकार से, या तो उनका अनशन तुड़वाओ उन बच्चों का, उनका अनशन नहीं टूटा तो उसकी जान जा सकती है। यही रिक्वेस्ट करूंगी। धन्यवाद।